हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि बिहार सरकार से लोन लेकर जो है पढ़ाई करना चाहते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि बिहार सरकार ने एक बहुत ही अच्छी खासी स्कीम चला रही है, जिसके माध्यम से आप जो है चार लाख रुपए तक का जो लोन है प्राप्त कर सकते हैं। आपको मान लीजिए हायर एजुकेशन करना है, जैसे कि मान लीजिए आपने दसवीं पास कर लिया हुआ है, बारहवीं पास कर लिया हुआ है, या फिर आपने स्नातक पास कर लिया हुआ है, उसके बाद कोई भी आपको हायर कोर्स करना है और आपके पास पैसे नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास पैसे नहीं होते हैं, फैमिली बैकग्राउंड सही नहीं होता है, या फिर कई सारे कंडीशन हो सकते हैं, ठीक है। तो उस कंडीशन में अगर आपको भी हायर एजुकेशन करना है, कोई कोर्स करना है जिसके लिए आपके पास पैसे नहीं हैं, तो बिहार का जो student credit card योजना है, इसके माध्यम से चार लाख रुपए तक का लोन आपको सरकार देती है, ठीक है। और ये जो है बहुत ही इजी इजी प्रोसेस है, इसमें कोई लंबा प्रोसीजर नहीं होता है। हालांकि आप इसको समझेंगे, इसको निभाएंगे तो इजी प्रोसेस है, नहीं समझेंगे, नहीं निभाएंगे तो थोड़ा सा लंबा प्रोसेस आपको लग सकता है। और इसीलिए जो काफ़ी सारे बच्चे हैं ना, वो इससे वंचित रह जाते हैं, लाभ नहीं ले पाते हैं कि भाई हमें जो है लोन मिलेगा तो हम कैसे चुकाना होगा हमें, और रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या लगेगा, ठीक है, लोन कैसे मिलेगा, उसके लिए कौन-कौन से दस्तावेज हमारे पास होनी चाहिए, कौन सा हम कोर्स कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें जो है उनको पता नहीं होता एक्चुअल में। और पता नहीं होगा तो फिर वो फॉर्म को भरेंगे नहीं, बेनिफिट नहीं ले पाएंगे। तो आज की इस video में हम आपको जो है क्लियर करके बताएंगे। सबसे पहले बताएंगे कि Bihar student credit card के लिए कौन जो है फॉर्म भर सकता है, ठीक है, कोर्स इसमें कौन-कौन से आपको देखने को मिलते हैं, क्वालिफिकेशन क्या रहते हैं, उम्र सीमा क्या मांगा जाता है, सबसे बड़ी बात कि इसमें ब्याज दर कितना देना होता है, पैसा किस तरह से वापस करना होता है, आवेदन कैसे कर सकते हैं, और आपका जो है आवेदन स्वीकृत कैसे होता है, कौन-कौन से दस्तावेज लगते हैं। तो सभी जानकारी हमने इस video में कवर करने की कोशिश किया हुआ है। तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, ये जो है सेवन निश्चय योजना के तहत चलाया गया स्कीम है, जिसके माध्यम से आपको जो है चार लाख रुपए तक का लोन दिया जाता है। किसी प्रकार की कोई सब्सिडी नहीं है, लोन है, पूरी तरह से आपको लोन मिलेगा। और इसमें जो है आपको पैसे वापस भी करने पड़ते हैं, ठीक है। कई बार जो है सरकार कई सारे बच्चों का जो है बोलती है कि हम अगर आप नहीं चुका पाते हैं तो आपका माफ़ भी कर देंगे, ठीक है। तो उसके रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे कि किनका माफ़ होता है और किनको देना पड़ता है, ठीक है। तो इसमें हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कौन जो है कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले समझिए कि अगर आपने दसवीं पास कर लिया हुआ है, उसके बाद आपको पॉलिटेक्निक करना है या फिर कोई भी आपको ऐसे कोर्स करना है जो कि बहुत ही कम में हो जाएगा, उसके लिए फॉर्म को भर सकते हैं, आपको जो है बेनिफिट दिया जाएगा। मान लीजिए अगर आपने इंटरमीडिएट पास कर लिया हुआ है, उसके बाद आपको डीएलएड करना है, क्योंकि बिहार में भी तो सबसे ज़्यादा बच्चे यही कर रहे हैं। उसके बाद मान लीजिए आपको इंजीनियरिंग में जाना है, मेडिकल में जाना है, लॉ में जाना है, या फिर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पर स्नातक के बाद आप जाएंगे, ठीक, सॉरी इंटरमीडिएट के बाद ही आप एग्रीकल्चर करना चाहते हैं, स्नातक से बीसीए करना चाहते हैं, स्नातक करना चाहते हैं, विभिन्न प्रकार की कोर्स है। कोर्स की सूची और संस्थान की सूची जो है नीचे आपको दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि हाँ कौन से कोर्स, कौन सा संस्थान, क्योंकि बहुत सारे संस्थान ऐसे हैं ना जिसकी सूची में से नाम हटा दी गई है डिफॉल्टर होने के चलते, ठीक है। तो उनका सही से रजिस्ट्रेशन वगैरह नहीं था तो उन, उन उनसे आप करेंगे तो आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको श्योर कर लेना है कि आपको जो है कौन सा हायर एजुकेशन लेना है। स्नातक के बाद भी लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं, जैसे कि पीजी करना चाहते हैं, फिर बहुत सारे ऐसे कोर्सेस होते हैं, बीएड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें होता क्या है कि सबसे पहले तो आपको क्लियर करना है कि आपका क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है। उसके हिसाब से आपको डिसाइड करना है कि आपको जो है कौन सा कोर्स करना है, ठीक है, कौन सा कोर्स करना है वो आपको डिसाइड करना है, ठीक है। और इसके लिए सबसे पहले आपको डीआरसीसी ऑफिस जाना है, ठीक है। उससे पहले जो भी आप कोर्स करना चाहते हैं ना, वो डिसाइड कर लेंगे कि कौन सा कोर्स हमें कहाँ से करना है। मान लीजिए आप बिहार के बहुत सारे इंस्टीट्यूट कॉलेज है वहाँ से करना चाहते हैं, या फिर अदर स्टेट में बहुत सारे इंस्टीट्यूट कॉलेजेज हैं वहाँ से आप करना चाहते हैं, तो सबसे पहले उसका नाम, ठीक है, और कोर्स जो भी आप करना चाहते हैं इसकी जानकारी लेकर आप अपने डीआरसीसी ऑफिस पहुंच जाइए। और वहां पे सबसे पहले एक पूछता काउंटर होता है, इंक्वायरी काउंटर होता है, वहां पे पूछिए कि मुझे ये कोर्स करना है, इस संस्थान से करना है, क्या हमें क्रेडिट कार्ड का लाभ मिलेगा? वो लोग आपको जानकारी उपलब्ध करवा देंगे। अब ये जानकारी मिल जाने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले श्योर कर लेना है कि आप दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं, स्नातक पास हैं। उसके बाद जो भी आप कोर्स करना चाहते हैं वो आपको क्लियर कर लेना है, ठीक है। उम्र की हम बात करें तो दसवीं और बारहवीं पास के बाद कोई आप कोर्स करना चाहते हैं तो अधिकतम आपका पच्चीस वर्ष उम्र है, इससे ज़्यादा रहेगा तो आप फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। स्नातक के बाद मान लीजिए बीएड करना चाहते हैं, पीजी करना चाहते हैं, या फिर बहुत सारे कोर्सेज होते हैं करना चाहते हैं, तो अधिकतम तीस वर्ष, इससे अधिक आपका उम्र रहेगा तो फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। तो ये आपका क्वालिफिकेशन हो गया, समझ में आ गया, एज हो गया, मैंने आपको क्लियर करके बता दिया। कोई भी डाउट है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको रिप्लाई मिलेगा, ठीक है। मजाक कर रहे हैं भाई, रिप्लाई तो हम करते ही हैं। लोन की हम बात करें तो इसमें जो है चार लाख रुपए तक का लोन आपको मिलता है। देखिए इसमें किसी प्रकार की कोई सब्सिडी नहीं होता है और जो भी आपको लोन मिलता है ना, पूरी तरह से आपका लोन होता है, इसको वापस भी करने पड़ते हैं भाई, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट भी लगता है, उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे। कई बार मुख्यमंत्री कहते हैं ना कि अगर कोई बच्चा पैसा चुका नहीं पाता है तो हम माफ़ भी कर देंगे, तो तो बात की बात है भाई, उसके लिए हम कुछ कहेंगे नहीं, किनका माफ़ करेंगे, क्या उसका प्रोसीजर रहेगा, वो तो मुख्यमंत्री जी ही बताएंगे, क्योंकि उसके लिए कोई प्रावधान इन्होंने नोटिफिकेशन में नहीं दिया हुआ है। हाँ, इनके तक बात जाएगा, लगेगा कि भाई हम माफ़ करना चाहिए तो माफ़ भी होता है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। बात करते हैं ब्याज दर। मान लीजिए आपको जो भी लोन मिलेगा, आप जिसको लेकर आप पढ़ाई करेंगे तो उसमें जो कितना आपको ब्याज लगेगा। ब्याज की हम बात करें तो अगर आप महिला हैं, किसी भी कैटेगरी से आप महिला हैं या फिर दिव्यांग हैं, तो एक परसेंट आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा साधारण ब्याज के हिसाब से, जो कि सालाना आपको देना होगा। मंथली की हम बात नहीं कर रहे हैं, काफ़ी सारे लोग पूछेंगे कि मंथली है कि सालाना है, सालाना है। एक परसेंट आपको मतलब समझ ही सकते हैं कि एक परसेंट बहुत ही कम होता है। जो महिलाएं हैं, जो दिव्यांग हैं, उनके लिए तो कहीं ना कहीं अच्छा एक रेट ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है। तो ये आपको देना पड़ता है। कैसे पैसे वापस करने हैं उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे, घबराइएगा मत। बाकी सभी के लिए चार परसेंट लगेगा। मान लीजिए आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं, स्वस्थ मेल हैं, ठीक है, लड़का है, तो आपको जो है चार परसेंट यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट देना पड़ेगा, जो कि साधारण ब्याज सालाना के रूप से रूप में आपको देना होगा। कहीं ना कहीं बच्चों के साथ जो लड़के हैं उनके साथ नाइंसाफ़ी तो हर जगह होता है। खैर आप लड़के हैं तो आपको चार परसेंट देना पड़ेगा, ठीक है, समझ लीजिएगा। बाकी हम पैसा वापस की बात करें तो जो भी आप कोर्स करते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप स्नातक के बाद बीएड कर रहे हैं, बीएड आपका दो साल का होता है, या फिर मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर ले रहे हैं कि आप इंटरमीडिएट के बाद जो है डीएलएड कर रहे हैं, दो साल का होता है, तो जो भी आपका कोर्स का अवधि है वो कोर्स संपन्न होने के बाद, यानी कि वो कंप्लीट हो जाता है, उसके एक साल के बाद पैसा आपको वापस करना पड़ता है। एक साल के बाद आपको पैसा वापस करना पड़ता है। अब एक साल एक छोटा पीरियड नहीं होता है, बहुत ही बड़ा पीरियड होता है। इसमें आप मान लीजिए जो भी आप कोर्स कर रहे हैं, जो भी आप क्वालिफिकेशन कंप्लीट कर रहे हैं, उस पर आपको कहीं ना कहीं जॉब मिलेगा। तो जॉब में आप चले जाइएगा तो पैसे आप आसानी से वापस कर सकते हैं। एक साल का जो है गैप आपको देखने को देखने को मिलता है। कई सारे कैंडिडेट क्या होते हैं कि जैसे ही वो कंप्लीट करते हैं अपना कोर्स, उनका जो है जॉब लग जाता है। वो चाहें तो छः महीने के बाद भी अपना पैसा चुकाना शुरू कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। समझ में आ गया। अब यहाँ पे पैसे कैसे चुकाने हैं समझिए। दो लाख रुपए तक का आपका लोन सेक्शन हुआ है, समझिए कि इसमें चार लाख रुपए से अधिक नहीं मिलता। आपका कितना भी कोर्स का फी क्यों ना हो, आठ लाख हो, दस लाख हो, कोई मतलब नहीं है, चार लाख तक ही मिलेगा, बाकी पैसे खुद जेब से भर सकते हैं। और मान लीजिए आपका दो लाख चार लाख है तो, तो मिल ही जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ें हैं। तो यहाँ पे देखिए दो लाख तक आपका लोन सेक्शन हुआ है, पास हुआ है, तो साठ किस्त में यानी कि साठ मंथ में आपको चुकाना होगा, ठीक है। जिसको आप जो भी आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है, जिस प्रकार के आप कैंडिडेट है उसके हिसाब से आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाकर एक मंथली बांध दिया जाएगा कि भाई आपको इतना ही मंथली देना है, आप साठ किस्त में उसको चुका लेंगे। चार लाख तक है, दो लाख से चार लाख तक आपका लोन सेक्शन हुआ है तो चौरासी किस्त आपको मिलेगा, यानी कि चौरासी मंथ मिलेगा, जिसमें आपका जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है कैटेगरी वाइज यहाँ पे दिया गया, मतलब कि जो भी आप कैंडिडेट है उसके हिसाब से आपका पूरा पैसा काउंट करके उसको चौरासी किस्तों में बांट दिया जाएगा और बोल दिया जाएगा कि भाई आप पैसा भर दीजिए, ठीक है। तो आपको भरना होगा। कई सारे कैंडिडेट ऐसे हैं ना कि जो कि जो भी इनका पीरियड है साठ किस्त चौरासी किस्त, इससे पहले ही पैसे जमा करवा देते हैं, तो उनको जो है zero point two five percent क्या मिलेगा, छूट मिल जाएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट में, ध्यान रखिएगा। तो कहीं ना कहीं मान लीजिए अगर आप एक परसेंट पर लिए हुए हैं तो इतना आपका छूट हो जाएगा, आपको इतना ही परसेंटेज देना पड़ेगा, ठीक है। और चार परसेंट वालों को क्या होगा कि थ्री पॉइंट परसेंट ही देना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा, पहले ही पैसे चुका देते हैं। पहले भी चुकाने का ऑप्शन है, आपके पास पैसे आ गए आप चुका दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आपने समझ लिया कि आप कौन सॉरी कौन लोग फॉर्म को भर सकते हैं और कितना आपको लोन मिलेगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या रहेगा, किस तरह से पैसे चुकाने हैं। क्लियर हो गया। कहीं भी कुछ डाउट होगा पूछ लीजिएगा, हम आपको बता देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको क्लियर कर दिया। अब मान लीजिए आप फॉर्म को भरना चाहते हैं, आपको बेनिफिट चाहिए, तो कैसे फॉर्म को भर सकते हैं। फॉर्म को भरने के लिए आपके पास तीन सुविधा है भाई, देख रहे हैं ना, खुद से भी कर सकते हैं, पढ़े लिखे हैं भाई, हाथ में मोबाइल तो होगा ही होगा, video देख रहे हैं तो मोबाइल होगा ही होगा, खुद से भर सकते हैं, या फिर मोबाइल एप्लीकेशन इनका आता है उससे भी भर सकते हैं। अगर नहीं भरना आता है तो तो दो ऑप्शन आपके पास है, वसुधा केंद्र यानी कि सीएससी सेंटर जाइए, और नहीं तो जो भी डीआरसीसी कार्यालय होता है जहाँ से आपका लोन सेक्शन होता है, हर जिला में जो है डीआरसीसी कार्यालय बनाया गया है। आप अपने जिला का जो डीआरसी डीआरसीसी कार्यालय का सूची है देखना चाहते हैं तो लिंक हमने दिया हुआ है, क्लिक करके जाकर देख लीजिएगा कि आपके ज़िले में कहाँ है, वहाँ पे जाकर आप भी फॉर्म भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो आपके पास तीन सुविधा है, तीनों में से कोई आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने फॉर्म को भरने के लिए। फॉर्म को भरते समय कुछ जानकारी देना होगा, जैसे कि सबसे पहले आवेदक का आधार कार्ड लगेगा, इसी के माध्यम से आपका रजिस्ट्रेशन होगा, फॉर्म को फिल किया जाएगा। फिर आपके माता पिता में कोई अभिभावक बनते हैं या फिर कोई भी बन सकता है, माता पिता नहीं है दूसरा कोई बन सकता है, तो उनका जो है आपका आधार कार्ड देना होगा क्योंकि ये मैंडेटरी है। फिर यहाँ पे आपका जो भी शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र है, जैसे कि आपने दसवीं बारहवीं या फिर स्नातक पास किया हुआ है, उसकी जानकारी आप यहाँ पे देंगे, ठीक है, इसके माध्यम से ही फॉर्म भरेंगे। फिर यहाँ पे अपना निवास देना होगा, बिहार से हैं तो बिहार का बिहार का एक निवास आपको देना होगा जो कि आरओ लेवल का होना चाहिए, ठीक है, बनवा कर लगा देंगे क्योंकि बिहार के अस्थायी निवासी प्रूफ हो जाएंगे, क्योंकि बिहार के ही लोगों को मिलता है, चाहे आप बिहार में कर रहे हैं या फिर बिहार से अधर भी कहीं इंस्टीट्यूट में कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं तो भी आपको बेनिफिट मिलेगा, लेकिन हाँ बिहार के आप होने चाहिए। बैंक खाता आपका होना चाहिए, ठीक है, दे दीजिएगा। संस्थान का जो नामांकन प्रमाण पत्र है, जैसे कि मान लीजिए मैंने आपको बताया कि आपको डिसाइड करना है कि आपको जो है कौन सा कोर्स करना है, कौन से इंस्टीट्यूट कौन से कॉलेज से करना है, उसका सूची हमने दे दिया हुआ, उसको चेकआउट कर लेना, या फिर डीआरसीसी ऑफिस जाकर पता भी कर सकते हैं, वो लोग बता देंगे। तो उस कोर्स का मतलब जो भी एडमिशन, देखिए यहाँ पे नामांकन प्रमाण पत्र है आपको देना पड़ेगा, यानी कि उसमें आप नामांकन लेने के लिए फॉर्म को भरे हुए हैं तो उसका जो भी नामांकन प्रमाण पत्र है वो देना पड़ेगा। और साथ ही साथ जो भी आपका कोर्स है जो आप कर रहे हैं उसका फी स्ट्रक्चर कितना है, यानी कि उसका बोनाफाइड आपको देखने को मिलेगा कि हाँ उसका फी इतना लगेगा पूरा कोर्स कंप्लीट करने में, तो वो वो आपका फी स्ट्रक्चर होता है जो आपको देना पड़ेगा, उसी के बिहार पे आप बिहार पे आपका लोन पास होगा। बाकी यहाँ पे फोटो लगेगा, आपका सिग्नेचर लगेगा, अभिभावक का सिग्नेचर लगेगा और उसके बाद आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी देना पड़ेगा। ये जो है फॉर्म को भर देंगे। फॉर्म को भरने के बाद एक रिसीविंग निकल जाएगा, ठीक है, उस रिसीविंग को लेकर और बाकी अपने जो भी डॉक्यूमेंट दिया हुआ है सभी का जो है ओरिजिनल, ठीक है, और फोटो कॉपी लेकर कहाँ जाना है, डीआरसीसी ऑफिस जाना है, जो कि आपके जिला स्तर पर बनाया गया है। लिस्ट आप नीचे देख सकते हैं अपने ज़िले का, ठीक है। तो वहाँ पे जाकर आपको, ठीक है, डीआरसीसी ऑफिस पर जाकर सबसे पहले आपको सत्यापन करवाना होगा, जो भी अपने जानकारी दिया हुआ है, जो भी अपने कोर्स के डिटेल्स या फिर स्ट्रक्चर वगैरह वगैरह या फिर संस्थान का जो नामांकन प्रमाण पत्र दिया हुआ है उसको वेरीफाई किया जाएगा कि वाकई में वो सही है कि नहीं है। फिर आपका आगे टीपीवीए के पास भेजा जाएगा, या अपन सत्यापन करेगा। फिर आपका जो भी अभिभावक हैं उनके सामने जो है काउंसलिंग वगैरह वगैरह होगा, जिसमें तय होगा कि आपका किस तरह से क्या रहेगा, कितना लोन आपका सेक्शन हो रहा है। उसके बाद नोडल पदाधिकारी के पास जाएगा, कोषांक में जाएगा, उसके बाद सचिवालय से इसका वेरिफिकेशन करके कंप्लीट कर दिया जाएगा। आप एडमिशन ले लेंगे।
ठीक है, उसमें पढ़ने लगेंगे और जो भी सेमेस्टर में आपका कोर्स का फ़ी होगा, ठीक है, वो डायरेक्टली डीआरसी ऑफिस से यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, आपको हाथ में पैसे नहीं दिए जाते हैं। यानी कि यहाँ से आपका जो भी सेमेस्टर वाइज पैसा रहेगा वो आपके कॉलेज में या फिर संस्थान में जहाँ पढ़ रहे हैं वहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। बाकी यहाँ पे कुछ लोगों को हॉस्टल का भी पैसा मिलता है, कुछ लोग का बुक को भी पैसा मिलता है। उसकी जानकारी आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं। हालांकि कुछ ही शहर के लिए अवेलेबल होता है तो आप उसको देख लेना। बाकी मैंने जो भी इसका मेन पॉइंट था मैंने आपको बता दिया हुआ है। उम्मीद करते हैं कि आपको सभी जानकारी बहुत ही आसान भाषा में समझने को मिला होगा। तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिए अगर आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस video से रिलेटेड। और हाँ, फॉर्म को भरने से पहले और किसी भी प्रकार की मन में डाउट्स है तो हमने जो है इसका नोटिफिकेशन का लिंक दिया हुआ है, जिसको एक बार प्लीज़ भाई पढ़ लेना। पढ़ोगे तो इससे भी अच्छा जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और फिर भी आपके मन में कोई भी डाउट्स है ना तो कमेंट कर देना, हम तो रिप्लाई करने के लिए हैं ही। तो बस आज की इस video में इतना ही। अच्छा लगा है तो video को लाइक जरूर करें। Thank you very much.